तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको एक कमाल की ऐप या बोल सकते हैं कमाल की एक सेटिंग बताने वाला हूं जो कि आपको samsung galaxy में प्री इंस्टॉल मिलती है, बट उसको अपडेट करते रहना चाहिए। तो आज उसी ऐप के अंदर एक नया अपडेट आया, नए अपडेट से क्या नए चेंजेस किए गए और एक्चुअल में इस ऐप का यूज क्या है सब आपको आगे बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कमाल की सेटिंग के बारे में या बोल सकते हैं कमाल की एक ऐप के बारे में जो कि आपके samsung galaxy की प्री इंस्टॉल मिलती है। तो उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको वहां पर जाना है नीचे की तरफ बैटरी एंड डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पे। बैटरी एंड डिवाइस केयर के ऑप्शन पे जाने के बाद आप नीचे की तरफ जाएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलता है ultra data saving. Ultra data saving एक ऑप्शन मिलता है, एक सेटिंग मिलती है, आपको उसके अंदर चले जाना है। जैसे ही आप उसके अंदर जाएंगे तो आपको ऐसा इंटरफेरेंस यहाँ पर दिख रहा होगा। तो इसी के अंदर एक नया अपडेट आया है। जैसे ही आप इसको यहाँ पर, पहले तो मैं अपडेट बता दूं, यहाँ थ्री डॉट्स पे जाएंगे, यहाँ जाएंगे सेटिंग्स पे और यहाँ अबाउट पे जाएंगे तो आप देखेंगे एक नया अपडेट यहाँ पर आपको अवेलेबल मिल रहा होगा। अगर आपको यहाँ नहीं मिल रहा है, वैसे मुझे भी नहीं मिल रहा, तो उसके बाद आपको जाना डायरेक्टली यहाँ पर अपने मोबाइल की गैलेक्सी स्टोर पे। गैलेक्सी स्टोर पे जाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक नया अपडेट यहाँ पर अवेलेबल मिल रहा होगा, ultra data saving करके आपको दिख रहे होंगे। ये आपको नया अपडेट यहाँ पर अवेलेबल है जो कि आपको सेटिंग में नहीं मिल रहा है, आप डायरेक्टली गैलेक्सी स्टोर में जाके देख सकते हैं। यहाँ पर आएंगे नीचे की तरफ, इस अपडेट का वर्जन नंबर है 5.00.19 और जिसको रोल आउट किया गया है 9 जून को, जुलाई, जून, जुलाई, अगस्त, टाइम तो ज़्यादा हो गया है बट मैं फिर भी आपको अभी बता रहा हूँ, बीच में नहीं बता पाया पर अभी बता रहा हूँ। काम की ऐप है, एक एक चीज़ बताऊंगा कि इस अपडेट और इसको कैसे यूज़ करते हैं। और इसका साइज़ है seven point twenty one M B का। तो पहले तो मैं कर लेता हूँ इसको अपडेट। अपडेट करने के बाद आप नीचे की तरफ देखेंगे इसका काम क्या है। आप अगर यहाँ डिस्क्रिप्शन में ही पढ़ाऊँ मैं आपको, तो ये आपके दो काम करता है, एक तो डाटा कंप्रेशन के लिए और दूसरा रेस्ट्रिक्टेड बैकग्राउंड डाटा, जो कि इसके नाम का ये डाटा सेविंग के लिए काम करता है। तो ये बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं। तो हर अपडेट में क्या होता है, मान लो इसके हर अपडेट्स में कुछ नया चेंजेस या नए फीचर ऐड ऑन नहीं किए गए, बट इसकी परफॉर्मेंस इंक्रीज की जाती है और इसकी चलने की जो कैपेसिटी आप बोल सकते हैं, मैं शुद्ध हिंदी में बोलूँ, इसकी चलने का जो क्षमता है उसको इंक्रीज़ किया जाता है, कैपेसिटी को बढ़ाया जाता है ताकि और अच्छे से कंफर्म और अच्छे से यूज़ कर सके, या बोल सकते हैं अपने मोबाइल को फ्रीली या ज़्यादा कोई प्रॉब्लम ना हो, आप उसको अच्छे से उसको यूज़ कर सके। जैसे डाटा सेविंग आपने ऑन कर लिया तो आपको चलाने में, मोबाइल चलाने में कोई प्रॉब्लम ना हो, मोबाइल आपका ईजिली वर्क करे, सब चीज़ें आपकी स्मूथली चले। तो ये हो गया अपडेट। अपडेट करने के बाद वापस आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद वापस बैटरी एंड डिवाइस केयर पे and ultra data saving mode पे चले जाना है।
अब यहाँ पर जाके अगर आप इसका वर्जन नंबर देखेंगे तो वही वर्जन नंबर होगा जो कि अभी मैंने रिसेंटली इंस्टॉल किया, अपडेट किया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे इस अपडेट्स में क्या क्या है। इस अपडेट्स में तो वैसे कोई नया चेंजेस नहीं है, बट इसकी परफॉर्मेंस को इंक्रीज किया गया, बग्स को फिक्स आउट किया गया है। तो इसको ऑन यूज़ कैसे करते हैं, तो आपको इसको यूज़ करने के लिए यहाँ पर ऑन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऑन पे क्लिक करेंगे तो आपको इतना बड़ा एक वो नोटिफिकेशन आएगा जो कि आपको एक्सेप्ट करना होगा, जैसे कि background data will be automatically blocked for all apps by default, but you can allow specific apps to use it. जब भी आप उसको इनेबल करेंगे ऑटोमेटिक जितनी भी सारी ऐप्स है सबका बैकग्राउंड डेटा ऑफ हो जाएगा। आपको एक एक ऐप को अलाउ करना पड़ेगा ताकि वो अच्छे से यूज़ कर सके। साथ में compress data using Samsung में आप कंप्रेस डेटा कर सकते हैं samsung में। अब यहाँ पर उसके कुछ नोट्स लिखे हुए हैं कि कैसे कैसे आपको यूज़ करना और कैसे कैसे कर सकते हैं। आपको इसको ऑन कर देना है, always turn on mobile data while other data saving mode enabled, और इनेबल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इनेबल करेंगे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा वीपीएन डाउनलोड करने का, तो आपको उसको मना कर देना है, वीपीएन डाउनलोड नहीं करना है। ये हो गया है, चालू हो चुका है, आपको दिख रहा होगा ऐसा यहाँ पर परफॉर्मेंस मिलेगी। तो यहाँ पर जितना उसे डेटा बताया होगा वो आपको बता देगा कि भैया मैंने इतना आपने यूज़ किया है और आपने इतना एमबी का डेटा भी सेव किया है। और यहाँ डिटेल में जाके देखेंगे तो सारी डिटेल मिल जाएगी आपको, कब कब की डेटा चाहिए सारी डिटेल आपको यहाँ पर रिपोर्ट्स में मिल जाएगी। मैंने अभी रिसेंटली ऑन करा है तो रिपोर्ट्स नहीं दे पाएगा, ऑल टाइम का बता देगा, और बाकी जितने भी आपने करे होंगे सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और यहाँ से अगर बाहर बाहर आए, यहाँ से बाहर आएंगे, अब यहाँ पर सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा आपको डाटा कंप्रेशंस का। कंप्रेशन मीन्स मतलब कि डाटा कंप्रेस करने, जैसे कि अब डाटा कंप्रेस मैंने ऑन करा, फिर samsung क्लाउड और वीपीएन के लिए ऑन बन रहा है, मैंने इसको कैंसिल कर दिया, मुझे वीपीएन डाउनलोड नहीं करना है। तो अगर आपको अभी नहीं करना तो उसको कैंसिल कर दिएगा। अब यहाँ पर आए, ये काम कैसे करेगा, ये क्या काम करेगा, save mobile data by compressing text, image, video data receive by the internet using your mobile network. ये कंप्रेस कर देगा जो भी आपने फोटो, वीडियो, टेक्स्ट, इमेज जो भी आपने रिसीव करा है उसके साइज को, ताकि आपकी मोबाइल की ना नेट ज़्यादा जाए ना मेमोरी ज़्यादा जाए। ऐसे ही अपलोड कंप्रेशन, तो आप जब भी कोई चीज़ अपलोड करेगा तो ये अपलोड में भी यही काम करेगा ताकि आपका नेट कम खाए, ये चीज़ है। अब यहाँ पर कैसे काम करेगा, जैसे कि यहाँ पर दिख रहा होगा नीचे बाय डिफॉल्ट,
अगर आपका एक्टिवेट नहीं हो रहा तो आपको वापस जाके वीपीएन को ऑन कर लेना है। उसके बाद आप।
बाय डिफॉल्ट कैसे काम करेगा, आपको यहाँ पर लो इमेज सेविंग को जो है उसको लो कैसी चाहिए आपको, इमेज क्वालिटी लो में चाहिए, हाई में अपलोड करना है, आपको चेक करना है। जैसे कि मैंने मीडियम टेक कर रखा है, अगर हाई करेंगे तो ज़्यादा नेट खाएगा, लो करेंगे तो कम खाएगा। ऐसे ही सेम वीडियो में चलेगा, लो करेंगे तो कम खाएगा, हाई करेंगे तो ज़्यादा खाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर samsung कंप्रेशन को हाई कर दिया कि क्वालिटी उसकी कम हो जाए, हाई में मतलब जितना कम हो सके उतना डेटा कंप्रेस हो जाए ताकि मेमोरी अपनी नेट बच सके। और ऐसे ही सेम ऑडियो पे भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो आपने तीनों को यहाँ पर सेट आउट कर दिया और उसके बाद आप इसका यूज़ कर पाएंगे।
अब यहाँ बैक आ जाएं, यहाँ पर नीचे मिलेगा मेन चीज़ लिमिटेड बैकग्राउंड डेटा। जैसा कि पहले ही बताया था इनेबल करते टाइम, इस अब क्या होगा, जैसे ही इनेबल कर लिया आपने, जितनी भी ऐप्स आपके मोबाइल में होगी कोई भी आपका बैकग्राउंड में डेटा यूज़ नहीं कर पाएगी जब तक आप उसको ओपन नहीं करेंगे। लाइक व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम या कोई भी चीज़ हो यार, कोई सी भी ऐप जो कि बैकग्राउंड में चलती है वो नहीं चलेगी जब तक आपने उसको ऑन करके रखा है। वो जब ही वर्क करेगा जब आप उसको उस ऐप को खोलेंगे तो ही वो वर्क करेगा। या फिर अगर आपको उन ऐप को एक्सेस देना है तो यहाँ पर आपको उसको अलाउ करना होगा एक एक को। जैसा कि मैंने इंस्टाग्राम यहाँ पर अलाउ कर रखा है तो मेरे पास इंस्टाग्राम की नोटिफिकेशन आ जाएगी, इवन मेरा मोबाइल ऑफ हो या कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मैंने उसको अलाउड कर रखा है कि ये वाली ऐप्स मेरी चलती रहे। जैसे जैसा कि क्रोम है, क्रोम पे भी चलता रहेगा, मैंने यूट्यूब स्टूडियो डाल रखा है वो भी चलती रहे। और भी अगर आप कौन सी ऐप डालना चाहते हैं यहाँ पर प्लस पे क्लिक कर दीजिए। प्लस पे क्लिक करने के बाद आपकी सारी ऐप्स यहाँ पर खुल जाएंगी। जो सी ऐप को आपको डालना है, आपको नोटिफिकेशन चाहिए जो सी ऐप की, आपको उस ऐप को यहाँ पर क्लिक कर देना है और वो ऐप्स की आपकी नोटिफिकेशन या बोल सकते हैं बैकग्राउंड में एक्सेस उसका चल जाएगा और बैकग्राउंड में डेटा खाएगा, मतलब बैकग्राउंड में डेटा उसका यूज़ होता रहेगा। तो इस तरीके से ये मेनली काम करता है। मेन काम इसका डेटा सेव करने का। मान लो आप अपने मोबाइल में बहुत सारी ऐप्स चलाते हैं, बहुत सारी ऐसी कुछ ऐप्स ऐसी होती है जो डाउनलोड कर लेता है आदमी बट उसको यूज़ नहीं कर पाता, सेम यूज़ नहीं करता, बट फालतू की नोटिफिकेशन आती रहती है। जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगी, जब भी आपका नेट खाएगा, तो आप उसको जगह ये यूज़ करिए ultra data saving mode. अब इसमें क्या होगा, आप हर आदमी कोई भी हो, मुश्किल से पाँच या छः ऐप जो उसकी मेन होती है उसी को यूज़ करता है, बाकी तो सब फालतू की होती है जो कभी कभार यूज़ करने वाली होती है। तो जैसा कि आपको यहाँ पर व्हाट्सअप आपका यूज़ है वो लगा दो, आपकी कोई पर्सनल कोई ऐसी ऐप है जिसके आपकी नोटिफिकेशन चाहते हैं, बैकग्राउंड में चाहते हैं, वो लगा दो। सारी ऐप्स यहाँ पर सेट कर दो तो सिर्फ यही बैकग्राउंड में डेटा खाएंगी, बाकी दूसरी डेटा नहीं खाएंगी। डेटा नहीं खाएंगी, बैटरी सेव होगी, नेट बचेगा, दोनों तरीके से आपका फ़ायदा है। तो ओवरऑल इस अपडेट में इसके परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया और बग्स को फिक्स आउट किया गया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू सो मच.
तो दोस्तों जो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो रियल में पसंद है तो प्लीज यार लाइक जरूर कर दिया करो, यार कमेंट करके भी बता दिया करो, इतनी कंजूसी मत किया करो, कमेंट करके भी बता दिया करो, उसके कोई पैसे नहीं लगते। और साथ में Subscribe भी कर लिया करो, उसका फिर कोई चार्ज नहीं लगता, ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले मिले और मुझे भी पता लगे कि मेरे व्यूअर को मेरी वीडियो एक्चुअल में पसंद आ रही है या नहीं आ रही है, या आप बोल सकते हैं जो मैं समझाना चाह रहा हूँ उनको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो थैंक यू दोस्तों, और हो सके तो इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना।